भारी अक्सरियत इनको जब लास्ट टाइम 1977 में आई तब भी इनने खिड़म में जाके कांग्रेस के जो वर्कर्स के घर थे जलाए थे। आज भी इनका नशा जो है पावर का वो नहीं गया है। एनसी के जो एमएलए मैं उनसे पूछना चाहती हूँ कि अगर आप अपने वर्कर्स को कंट्रोल नहीं कर सकते तो आप किस चीज़ के लिए एमएलए बने हैं? लेकिन आप भूल गए कि जब आपकी चौदह सीटें आई 2014 में आपका अहंकार नहीं गया है। आज जब आपकी भारी अक्सरियत आई है तो आप हमारे पीडीपी वर्कर्स के घर तोड़ रहे हैं, आग लगा रहे हैं वहाँ पे। स्टेट को भी क्या फिर आप, मुझे लगता है ऐसे ही आग लगाएंगे। मैं हमारे वर्कर्स पे एक आंच नहीं आने दूंगी और जो आपका एक गुंडा राज पहले चलता था इसके लिए अब जम्मू कश्मीर में कोई जगह नहीं है, हम आपको सेट कर देंगे। ये जो वोट था it was for NC Congress, we have to be very clear on that. लोग चाहते थे कि वो ऐसी पार्टी को लाएं जो फुली इंटैक्ट थी। लोग जानते हैं कि पीडीपी को कितना तोड़ा गया, तो एनसी ने भी शायद ये प्रोपेगेंडा फैलाया कि इनको वोट नहीं दीजिए, हमें दीजिए, क्योंकि हमारी पार्टी वैसी की वैसी है, और वो सच है। दिल्ली में बैठी मरकज़ी सरकार ने जब पीडीपी को तोड़ा, उनको ये गेस नहीं था, उनको ये नहीं पता था कि जब वो पीडीपी को इतना तोड़ेंगे उसका डायरेक्ट बेनिफिशरी एनसी होगा। क्योंकि आप देखिए हमारी तीन सीटें आई, 25 का जो लॉस हुआ वो सारी एनसी के खाते में गई। वो लोग पीछे हैं जो 40 साल पहले भी एनसी जमात गुंडा जमात होती थी। बाहरी अक्सरियत इनको जब लास्ट टाइम 1977 में आई तब भी इनने खिड़म में जाके कांग्रेस के जो वर्कर्स के घर थे जलाए थे। आज भी इनका नशा जो है पावर का वो नहीं गया है, क्योंकि आज इतने साल बाद जब इनको लोगों ने अक्सरियत इसलिए दी ताकि ये लोगों के जो मसाइल है हल करें, जो उनके दिल में दर्द है वो दूर करें, उसके बदले पीडीपी के वर्कर्स की पिटाई कर रहे हैं। आपको पटाखे फोड़ने हैं फोड़िए, लेकिन डड्डू जैसी एक जगह गांव है जो बिजबिहाड़ा में, वहाँ ये सड़कें सड़कें इनने काटी हैं। लोगों का जो हमारे पीडीपी वर्कर्स के जो काउ शेड्स हैं वागामा में वो जलाए हैं, वर्कर्स की पिटाई कर रहे हैं, दांत तोड़ रहे हैं। और सबसे बड़ी चौकन्ने की ये बात है कि जो न्यूली इलेक्टेड एमएलए हैं वो पुलिस को कहते हैं कि मैं अपने एमएल वर्कर्स को कंट्रोल नहीं कर सकता। जो इनके एमएलए हैं एनसी के, एनसी के जो एमएलए मैं उनसे पूछना चाहती हूँ कि अगर आप अपने वर्कर्स को कंट्रोल नहीं कर सकते तो आप किस चीज़ के लिए एमएलए बने हैं? आप तो फिर ऐसे ही पीछे बैठ के मज़ा देख रहे हैं, आप अपने वर्कर्स को एनकरेज कर रहे हैं। और सबसे चौंकानी बात यह है कि उमर साहब ने भी ये ट्वीट देखा होगा, वो तो अपने एमएलए साहब को रोक नहीं रहे हैं एनसी के। और ये बिजबेहाड़ा में नहीं, ये डीएच पोरा में हो रहा है, ये कुलगाम में जमात के जो वर्कर्स हैं, जमाती वर्कर्स, उनके साथ कर रहे हैं। तो आपका मतलब अहंकार नहीं गया एनसी का। इतने साल बाद, चालीस साल हमने आपकी पीठ तोड़ी, चलिए हमारा डाउन टाइम है, लेकिन आप भूल गए कि जब आपकी चौदह सीटें आई 2014 में आपका अहंकार नहीं गया है। आज जब आपकी भारी अक्सरियत आई है तो आप हमारे पीडीपी वर्कर्स के घर तोड़ रहे हैं, आग लगा रहे हैं वहाँ पे। स्टेट को भी क्या फिर आप, मुझे लगता है ऐसे ही आग लगाएंगे। जो पुलिस है मैं उनके किरदार को I commend it because they've played, they've been very cooperative. जो वहाँ के एसएसपी हैं उनने बहुत सारी दो तीन एफ I Rs launch की। डीसी साहब जो हैं फ़खरुद्दीन साहब, मैंने जब उनको रात में साढ़े दस मैसेज किया, he was extremely cooperative. तो पुलिस तो मदद कर रही है, लेकिन एनसी के वर्कर्स को अभी इतना घुमंड है, नशा जैसे चरस पी है, चलिए महबूबा जी और मुझे गाली तो दे ही रहे हैं सड़कों पे, लेकिन हमारे वर्कर्स की मारा, ये मारम पिटाई मैं नहीं होने दूंगी। डिसग्रेस है, डिसग्रेस है, उनमें ह्यूमिलिटी नहीं है। जीतने के टाइम हमेशा उनने ये किया है, हमेशा उनने चालीस साल पहले भी जब अक्सरियत में आते थे। एंड व्हाट शॉकिंग इज़ की जो यहाँ के एमएलए बिजबिहाड़ा के, वो इनकरेज कर रहे हैं, वो पुलिस को खुलेआम कह रहे हैं कि मैं अपने वर्कर्स को, अरे अगर आप कंट्रोल नहीं करोगे तो कौन करेगा? ये तो आपके लिए कैंपेन चला रहे थे, आप पे इन पे क्या कोई कंट्रोल नहीं है। एंड पीडीपी चार बार आई उबैद कंसेक्यूटिवली बिजबिहाड़ा में, पांच बार। हमने कभी भी किसी एनसी वर्कर के साथ ये नहीं किया, जाके उनके घर में हमारी जो माएँ बहनें हैं उनके साथ ये बदतमीज़ी कर रहे हैं। मैं हमारे वर्कर्स पे एक आंच नहीं आने दूंगी। और जो आपका एक गुंडा राज पहले चलता था, इसके लिए अब जम्मू कश्मीर में कोई जगह नहीं है। हम आपको सेट कर देंगे, अगर आपने ज़्यादा किया तो देन वील, वैसे भी पुलिस आपके अगेंस्ट एक्शन ले रही है, हम और शोर मचाएंगे इफ़ यू डोंट स्टॉप. सबसे पहली चीज़ मुबारकबाद, उन्हें इतना बड़ा मैंडेट है, लेकिन मैं उनसे पूछना चाहती हूँ कि आपने इसलिए इतना बड़ा मैंडेट लिया कि आप जो यहाँ ऑपोजिशन है, पीडीपी है, उनकी मारम पिटाई करें, गुंडा राज फिर से। एंड द फैक्ट कि उमर साहब एनसी बिजबेहाड़ा टीम में बंद नहीं कर रहे हैं, अपने एमएलए को नहीं बता रहे कि ये बंद करें, इट शोज़ कि कहीं ना कहीं वो ये चीज़ें इनकरेज कर रहे हैं। ये लूट खसूट का, गुंडागर्दी का जो माहौल वहाँ एनसी के वर्कर्स कर रहे हैं बिजबेहाड़ा में पीडीपी के खिलाफ, उमर साहब कहीं ना कहीं फिर ये इनकरेज कर रहे हैं।
यानी कि आप कह रहे हो कि नाइन्टीज फिर से दोहरा रही है।
बिल्कुल नाइनटीन सेवेंटीज़ में, 77 में जब इनकी भारी अक्सरियत आई, खिड़म में इनने जाके कांग्रेस के जो वर्कर्स थे उनके घर जलाए। आज तक ये डेट चार अप्रैल की लोगों को याद है। So they are repeating history for all the wrong reasons. इनको अकल नहीं आई जब आपको यहाँ से लोगों ने नौ दो ग्यारह किया, पीडीपी को लाया एक ऑल्टरनेटिव की तरह, फिर से आज आप में अकड़ आ गई है, अहंकार आ गया है।
देश दुनिया की हर खबर सबसे पहले देखने के लिए फॉलो करें Dainik Savera TV, YouTube, Facebook, Instagram, X और व्हाट्सएप चैनल पर।